हैलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त मनु यादव आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TVS की ही दो बाइक्स के बारे में, जिसमें एक है TVS RAIDER 125 और दूसरी TVS APACHE 160 2V। तो इस सेम कंपनी की दोनों बाइक्स हैं, तो दोनों ही बाइक में से कौन सी बाइक लेना हमें प्रेफर करना चाहिए, कौन सी बाइक में क्या कुछ खास फीचर्स हैं, कौन सी बाइक में क्या फीचर्स नहीं है, इस चीज़ के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। अगर दोस्तों आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब हम करते हैं दोनों ही बाइक के फीचर्स के बारे में बात। तो सबसे पहले हम दोनों ही बाइक के इंजन कैपेसिटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम बात करें TVS APACHE 160 2V की इंजन कैपेसिटी के बारे में, तो APACHE में 159.7 सीसी का इंजन हमें देखने को मिल जाता है। वहीं RAIDER 125 में 124.8 सीसी का इंजन हमें देखने को मिलता है। अब हम बात कर लेते हैं बाइक की पावर के बारे में। तो APACHE में मैक्सिमम पावर की अगर हम बात करें तो 15.53 PS की पावर मिलती है हमें 8400 RPM के ऊपर। वहीं RAIDER की मैक्सिमम पावर की बात करें तो RAIDER में 11.2 PS की पावर जनरेट होती है 7500 RPM पे। वहीं अगर हम मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो APACHE का मैक्सिमम टॉर्क 13.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क है 7000 RPM के ऊपर। अगर हम RAIDER के मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो RAIDER में 11.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट होता है 6000 RPM पे। अब हम बात करते हैं दोनों ही बाइक के वॉल्व्स के बारे में। तो APACHE में टू वॉल्व का सिंगल सिलेंडर इंजन हमें देखने को मिलता है, वहीं RAIDER 125 में थ्री वॉल्व सिंगल सिलेंडर हमें देखने को मिलता है। APACHE 160 2V का एयर कूल्ड सिस्टम बाइक में दिया गया है, वहीं RAIDER 125 में air and oil cool system हमें देखने को मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं दोनों ही बाइक के मीटर के बारे में। तो APACHE 160 2V में टैकोमीटर जो है वो एनालॉग टैकोमीटर देखने को हमें मिलता है, जो बाइक के मीटर लुक को काफ़ी अच्छा बनाता है। एंड स्पीडोमीटर की अगर हम बात करें तो दोनों ही बाइक में डिजिटल स्पीडोमीटर हमें देखने को मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं बाइक के हेडलैम्प्स के बारे में। तो APACHE 160 2V में जो हेडलैम्प है वो हेलोजन हेडलैम्प हमें देखने को मिलता है। एंड टेल लाइट की बात करें तो एलईडी टेल लाइट हमें उसमें देखने को मिल जाती है। वहीं RAIDER की बात करें तो RAIDER में हेडलैम्प जो है वो एलईडी हेडलैम्प विद डीआरएल हमें देखने को मिलता है। एंड टेल लाइट की बात करें तो एलईडी टेल लाइट ही हमें बाइक में देखने को मिल जाती है। अब हम बात कर लेते हैं बाइक के सस्पेंशन के बारे में। तो APACHE का जो फ्रंट सस्पेंशन है वो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया गया है with hydraulic dampers. And rear suspension की बात करें तो APACHE में रियर में monotube inverted gas filled shocks suspension हमें देखने को मिल जाता है। वहीं अगर RAIDER के सस्पेंशन की बात करें तो RAIDER में फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन हमें देखने को मिल जाते हैं। एंड रियर सस्पेंशन की बात करें तो मोनोशॉक सस्पेंशन TVS RAIDER में हमें देखने को मिल जाता है।
अब बात करते हैं बाइक के फ्यूल कैपेसिटी के बारे में। तो TVS APACHE 160 2V में 12 लीटर की टैंक कैपेसिटी हमें देखने को मिल जाती है। वहीं RAIDER 125 में फ्यूल कैपेसिटी 10 लीटर की हमें देखने को मिलती है। अब दोनों ही बाइक के ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में अगर हम बात करें तो दोनों ही बाइक में 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस हमें देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा है, किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस दोनों ही बाइक्स में हमें देखने को मिल जाता है। अब अगर हम बात करें बाइक के टायर साइज़ के बारे में तो APACHE 160 2V में हमें 90 90 17 का फ्रंट में ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। अगर रियर टायर की बात करें तो APACHE में रियर में 110 80 17 का ट्यूबलेस टायर हमें देखने को मिल जाता है। वहीं RAIDER के टायर साइज़ की बात की जाए तो RAIDER में फ्रंट में 80 100 17 का ट्यूबलेस टायर हमें देखने को मिलता है। वहीं रियर में 190 एंड 17 का ट्यूबलेस टायर हमें देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं एबीएस के बारे में। तो TVS APACHE 160 2V में ये एक प्लस पॉइंट हमें देखने को मिल जाता है क्योंकि बाइक में सिंगल चैनल एबीएस दिया गया है। वहीं RAIDER में, RAIDER 125 में हमें एबीएस देखने को नहीं मिलता है। अब बात करें ब्रेक्स के बारे में तो TVS APACHE में फ्रंट में 270 mm का डिस्क ब्रेक हमें देखने को मिल जाता है। वहीं RAIDER में फ्रंट में 240 mm का डिस्क हमें देखने को मिल जाता है। दो, दोनों ही बाइक काफ़ी अच्छी है, अपने सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छी बाइक्स हैं, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है बाइक में। अगर अब हम बात कर लेते हैं दोनों ही बाइक के प्राइस के बारे में तो TVS APACHE 160 2V का एक्स शोरूम प्राइस रखा गया है एक लाख सात हज़ार आठ सौ पैंसठ से एक लाख दस हज़ार आठ सौ पैंसठ तक हमें इसका एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाता है। वहीं TVS RAIDER की बात अगर की जाए तो TVS RAIDER का ex showroom price seventy seven thousand five hundred से एटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक हमें देखने को मिल जाता है। तो दोनों ही बाइक्स अपने सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छी बाइक्स है, सेम कंपनी की बाइक है। तो चलो दोनों का COMPARISON हमने कर दिया है। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।